बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट लेक्चर के साथ आगे बढ़ते हैं। यूनिट नंबर सेवन ही कंटिन्यू कर रहे हैं, जो कि है electrochemistry के बारे में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस। ठीक है, ऑक्सीडेशन डैश रिडक्शन रिएक्शंस या रिडॉक्स रिएक्शंस। ठीक है, आर ई डी रिडक्शन का हिस्सा, ओ एक्स ऑक्सीडेशन का हिस्सा। ठीक है, अच्छा, इसके बारे में हम पिछले लेक्चर्स में भी देख चुके हैं। ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ऑक्सीडेशन अलग रिएक्शंस होते हैं, रिडक्शन अलग रिएक्शंस होते हैं। लेकिन जब ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन दोनों साइड बाय साइड चल रहे हो किसी एक ही रिएक्शन में, ठीक है, एक ही रिएक्शन में ऑक्सीडेशन भी हो रही है और एक ही रिएक्शन में रिडक्शन भी हो रही है, तो तब ऐसे रिएक्शन को हम किसका नाम देते हैं? रिडॉक्स रिएक्शन का या ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन का नाम देते हैं। तो कोई भी सब्सटेंस जो कि दूसरे को ऑक्सीडाइज करे वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, और उसका ऑपोजिट अगर यानी वो खुद को रिड्यूस कर दे तो वो होता है हमारे पास, दूसरे को रिड्यूस कर दे तो वो होता है रिड्यूसिंग एजेंट। तो क्या है हमारे पास? ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन जब दोनों एक ही रिएक्शन में एक साथ काम कर रहे हो, एक साथ हो रहे हो, तो उसको हम कहते हैं रिडॉक्स रिएक्शन। जब ऑक्सीडेशन रिएक्शन और रिडक्शन रिएक्शन एक साथ हो रहे हैं तो इसका मतलब वहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट का भी काम है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो सब्सटेंस होता है जो कि खुद को रिड्यूस करे और दूसरे को ऑक्सीडाइज करे, यानी ये जो एजेंट्स होते हैं ये असल में दूसरों को हेल्प करने के लिए होते हैं। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब दूसरे को ऑक्सीडाइज करना, रिड्यूसिंग एजेंट मतलब दूसरे को रिड्यूस करना। तो अगर दूसरे को रिड्यूस कर रहा है तो खुद ऑक्सीडाइज हो जाएगा, अगर दूसरे को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो खुद रिड्यूस हो जाएगा। क्लियर हो गई बात यहाँ तक? अच्छा जी, यहाँ पे हम ज़रा रिडक्शन रिएक्शन और ऑक्सीडेशन रिएक्शन की डेफिनेशंस भी देख लेते हैं। Gain of oxygen oxidation, loss of oxygen reduction. आप सिर्फ एक का भी याद करोगे ना, आप एक का भी जहन में रखोगे कि उस कौन सी चार डेफिनेशन है, तो दूसरा जो है वो उसका ऑपोजिट है। आपको दूसरे को मेमोराइज करने की, रट्टा मारने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सिर्फ आप एक को समझो तो दूसरा भी आपको क्लियर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है। Gain of oxygen oxidation, loss of oxygen reduction.
Loss of hydrogen oxidation, gain of hydrogen reduction. Loss of electrons oxidation, gain of electrons reduction. Increase in oxidation number oxidation, reduce reduction in oxidation number या decrease in oxidation number is reduction. ठीक है जी, एग्जाम्पल देख लेते हैं। हम क्या कह रहे हैं कि रिडॉक्स रिएक्शंस, यानी एक ही रिएक्शन में हमारे पास ऑक्सीडेशन भी हो रही है और रिडक्शन भी हो रही है। ठीक है, अच्छा तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं। और एक बात और आपको बता दूं कि चार डेफिनेशंस में से कोई भी एक डेफिनेशन अगर पूरी उतर रही हो तो इसका मतलब प्रोसेस हो रहा है। ज़रूरी नहीं कि चारों के चारों फिनोमिना एक ही रिएक्शन में पाए जाए। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि ये कौन से डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमें बता रहे हैं, कौन से डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये रिएक्शन हो रहा है। हमारे पास है फेरिक ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, दोनों गैसियस फॉर्म में है, दोनों ने करना है रिएक्शन। अब जब ये रिएक्शन करेंगे तो जो फेरिक ऑक्साइड है, यहाँ पे आप देखो, उसने अपना ऑक्सीजन रिमूव कर दिया है, उसने अपना ऑक्सीजन रिमूव कर दिया है, यानी यहाँ पे क्या हो रहा है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। और ये जो कार्बन है, यहाँ पे मोनोऑक्साइड था, यहाँ पे आके ये कार्बन डाइऑक्साइड हो गया है, तो मतलब यहाँ पे क्या हो रही है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। तो हमने पिछले स्लाइड पे ही बात की अभी अभी कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होती है ऑक्सीडेशन और रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन होती है रिडक्शन, है ना। यहाँ तक तो बात क्लियर हो गई डेफिनेशन की हद तक कि अच्छा यहाँ पे रिमूवल हो रहा है और यहाँ पे क्या हो रहा है, एडिशन हो रहा है, किसका, ऑक्सीजन का। एडिशन होगा तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा, लॉस होगा तो क्या होगा, रिडक्शन रिएक्शन। अब यहाँ पे इस रिएक्शन में लॉस भी हो रहा है, यानी कोई लूज भी कर रहा है और कोई गेन भी कर रहा है, तो इसका मतलब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन एक साथ हो रहे हैं, तो इसलिए हम इस रिएक्शन को रिडॉक्स रिएक्शन भी कहेंगे, है ना। बात क्लियर हो गई। एक जो है वो ऑक्सीजन को लूज कर रहा है, मतलब रिडक्शन हो रही है, दूसरा जो है वो उसी ऑक्सीजन को गेन कर रहा है, मतलब ऑक्सीडेशन हो रही है। और हमने डेफिनेशन में ही कहा कि जब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक साथ हो रही हो एक ही रिएक्शन में, तो वो रिएक्शन कहलाता है रिडॉक्स रिएक्शन। क्लियर हो गई बात।
तो यहाँ पे कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है और कौन रिड्यूस हो रहा है? ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये ऑक्सीडाइज हो गया है, ठीक है, ये ऑक्सीडाइज्ड हो गया है। और ये जो आयरन है ये क्या हो गया है? रिड्यूस्ड हो गया है इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अगर हम अब एजेंट्स की बात कर लें कि कौन सा हमारे पास यहाँ पे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और कौन सा हमारे पास रिड्यूसिंग एजेंट है, तो हम क्या कहेंगे कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो हमारे पास है रिड्यूसिंग एजेंट, और जो आयरन ऑक्साइड है, ठीक है, फेरिक ऑक्साइड है, वो हमारे पास है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ने क्या करना है? हेल्प करना है कि ऑक्सीडेशन का प्रोसेस अच्छे से हो। तो ऑक्सीडेशन का प्रोसेस हमने क्या कहा कि गेन ऑफ ऑक्सीजन है, तो इसका मतलब ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये हेल्प कर रहा है कि ये अपना इलेक्ट्रॉन, अपना जो ऑक्सीजन है उसको दे दे और ये ऑक्सीडाइज हो जाए। तो यहाँ पे ये ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ गया, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन ऐड हो गया है। क्लियर हो गया? यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दूसरे को ऑक्सीडाइज करता है और खुद रिड्यूस हो जाता है। रिड्यूस के दूसरा कैसे ऑक्सीडाइज हुआ? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुई ना, ठीक है, ओ सिंगल था, यहाँ पे दो हो गए, तो दूसरा तो ऑक्सीडाइज हो गया, ये बात तो क्लियर हो गई। खुद कैसे रिड्यूस हुआ कि यहाँ पे उसके पास तीन ऑक्सीजन थे और इसने सारे के सारे रिमूव कर दिए, तो लॉस ऑफ ऑक्सीजन, तो लॉस ऑफ ऑक्सीजन मतलब रिडक्शन। तो इसने दूसरे को ऑक्सीडाइज करने के चक्कर में खुद को रिड्यूस कर दिया। सेम ऐसे ही ये जो रिड्यूसिंग एजेंट होता है ये दूसरे को रिड्यूस करता है और खुद ऑक्सीडाइज हो जाता है। तो अब अगर कार्बन मोनोऑक्साइड के हिसाब से देखो, अब उसको भूल जाओ, ठीक है, फेरिक ऑक्साइड को भूल जाओ, अब हम बात कर रहे हैं कार्बन मोनोऑक्साइड की। तो अगर मैं कह रही हूँ कि ये रिड्यूसिंग एजेंट है तो इसका मतलब ये हेल्प करेगा फेरिक ऑक्साइड को रिड्यूस होने में। रिडक्शन मतलब रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, तो इसने क्या किया, उससे ऑक्सीजन ले लिए। जब ऑक्सीजन ले लिए तो इसका मतलब वो क्या हो गया, लॉस ऑफ ऑक्सीजन हो गया ना, तो वो रिड्यूस हो गया। तो यहाँ पे जो हमारे पास आयरन है वो रिड्यूस्ड फॉर्म में आ गया और इसने खुद को क्या कर दिया, ऑक्सीडाइज कर दिया, खुद ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ गया। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स जो होते हैं वो रिडॉक्स रिएक्शंस में एक साथ ही काम कर रहे होते हैं, सही, साइमल्टेनियसली बात, अ, काम कर रहे होते हैं। और जिन रिएक्शंस में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शंस एक साथ हो उस रिएक्शन को हम रिडॉक्स रिएक्शन का कह-, का फिनोमिना कहते हैं।
ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और रिड्यूसिंग एजेंट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको यहाँ पे क्लियर नहीं भी हुआ, आई होप क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं हुआ तो आप पिछला लेक्चर हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स और रिड्यूसिंग एजेंट्स के बारे में ही था, जिसमें एग्जांपल्स के थ्रू हमने चारों जो डेफिनेशंस थी उनके अकॉर्डिंग हमने एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो आप वो भी देख सकते हो। अच्छा जी, अगेन रिएक्शन आ गया। ये अब हम रिडॉक्स रिएक्शन के जो सारे डेफिनेशंस हैं उन सारे डेफिनेशंस पे हम जाएंगे। ये जो पिछला रिएक्शन था वो हमारा किस हिसाब से था? वो हमारे पास था ऑक्सीजन के हिसाब से, ठीक है जी। यहाँ पे भी ये जो रिएक्शन है ये भी हमारे पास है उसी ऑक्सीजन के हिसाब से, यानी gain of oxygen, oxidation, loss of oxygen, reduction. तो कॉपर ऑक्साइड है हमारे पास और इसको नाम दिया है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का, है ना। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करेगा कि दूसरे कंपाउंड को ऑक्सीडाइज करेगा। अब इस केस में तो ना तो हाइड्रोजन है, ना तो ऑक्सीडेशन स्टेट नज़र आ रही है, ना इलेक्ट्रॉन्स का कोई मसला है, तो किस बेसिस पे करेगा? ऑक्सीजन के बेसिस पे करेगा। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हमने क्या कहा कि वो दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा। कैसे ऑक्सीडाइज करेगा? अपना जो ये ऑक्सीजन है ये लूज करके उसको दे देगा। अब यहाँ पे क्या हो रहा है? गेन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है ना यहाँ पे हाइड्रोजन पे। तो जब gain of hydrogen, gain of oxygen हो रहा है तो इसका मतलब वाटर में कन्वर्ट हो गया है। तो जो वाटर है वो हमारे पास क्या है? ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट है। बात क्लियर हो गई ना? मैंने आपको बताया था कि जो ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं वो असल में दूसरों की मदद के लिए होते हैं। अब इसका नाम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो इसका मतलब ये दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा, खुद को नहीं, ठीक है। तो इसने दूसरे को कैसे ऑक्सीडाइज किया कि इसने अपना ऑक्सीजन दे दिया हाइड्रोजन को, तो हाइड्रोजन के पास गेन ऑफ ऑक्सीजन हो रही है, तो gain of oxygen is defined as oxidation. तो इसका मतलब वाटर हाइड्रोजन पे ऑक्सीडेशन हुई और वाटर में कन्वर्ट हो गया, और वाटर जो है वो हमारे पास क्या प्रोडक्ट है? ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट है। क्लियर हो गई ये बात? अच्छा जी, जब इसने इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन नहीं सॉरी ऑक्सीजन लूज कर दिया, इसने अपना ऑक्सीजन दे दिया उसको, तो इसने खुद को क्या कर दिया? रिड्यूस कर दिया। अगर हम यहाँ पे कह रहे हैं कि गेन ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन है, तो इसका मतलब यहाँ पे लॉस ऑफ ऑक्सीजन क्या होगा? रिडक्शन होगा ना। अगर गेन ऑफ ऑक्सीजन जो है वो ऑक्सीडेशन है तो इसका मतलब लॉस ऑफ ऑक्सीजन जो है वो रिडक्शन होगा। क्लियर हो गई बात?
अच्छा जी, तो इसने क्या किया, खुद को रिड्यूस कर दिया। कैसे रिड्यूस कर दिया कि ऑक्सीजन रिमूव कर दिया, ठीक है। रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन मतलब ये रिड्यूस हो गया, और इसको इसने क्या कर दिया, ऑक्सीडाइज कर दिया, ठीक है, ऑक्सीडाइज कर दिया। कैसे कि उसमें ऑक्सीजन ऐड हो गया। ये तो हो गई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बात और ऑक्सीडेशन की बात। यहाँ तक आपको ऑक्सीडेशन रिएक्शन इसमें नज़र आ गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का जो रोल था वो भी नज़र आ गया। अब हम देखते हैं कि भाई रिडक्शन कहाँ पे हो रही है और रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे क्या कर रहे हैं। तो हम क्या कहते हैं कि loss of oxygen is reduction. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, लॉस ऑफ ऑक्सीजन हुई ना, तो ये क्या है, रिड्यूस्ड प्रोडक्ट है, ठीक है। जैसे वाटर को हमने ऑक्सीडाइज्ड प्रोडक्ट का नाम दिया, वैसे इसको हमने रिड्यूस्ड प्रोडक्ट का नाम दिया। क्यों? क्योंकि यहाँ से ऑक्सीजन रिमूव हो चुका है, तो loss of oxygen is reduction. तो यहाँ पे रिडक्शन का प्रोसेस हो रहा है, यहाँ पे ऑक्सीडेशन का प्रोसेस हो रहा है, दोनों प्रोसेस एक साथ हो रहे हैं। अच्छा जी, जब इसने अपना ऑक्सीजन रिमूव कर दिया यानी खुद को रिड्यूस कर दिया, तो ये क्या हो गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया। अब ये जो ऑक्सीजन है ये किसने गेन किया, हाइड्रोजन ने गेन किया। तो हाइड्रोजन जो है वो क्या करेगा, वो ऑक्सीजन को गेन करेगा और दूसरे को रिड्यूस करेगा, ठीक है। इसने कॉपर को रिड्यूस करने के चक्कर में वो ऑक्सीजन ले लिया था। तो रिड्यूसिंग एजेंट के बारे में हम कहते हैं कि वो खुद को रिड्यूस करेगा, ठीक है, सॉरी खुद को ऑक्सीडाइज करेगा और दूसरे कंपाउंड को रिड्यूस करेगा। तो दूसरे कंपाउंड को उसने कैसे रिड्यूस किया कि उनसे एक जो ऑक्सीजन था वो ले लिया, तो लॉस ऑफ ऑक्सीजन मतलब रिडक्शन, तो वो कॉपर जो था वो रिड्यूस हो गया। इसी चक्कर में वो एक ऑक्सीजन इसने खुद ले लिया और खुद को पानी में कन्वर्ट कर दिया, तो खुद ऑक्सीडाइज हो गया और दूसरे को रिड्यूस कर दिया। क्लियर हो गई बात? ये तो हो गई ऑक्सीजन के गेन या लॉस के हिसाब से। अब यहाँ पे आ जाते हैं हम इलेक्ट्रॉन्स के हिसाब से। कॉपर पॉजिटिवली चार्ज्ड है मतलब स्टेबल नहीं है, मैग्नीशियम मेटेलिक फॉर्म में है, ठीक है। अब क्या करना है इसने कि रिएक्शन करना है, तो मैग्नीशियम जो है वो अपने दो इलेक्ट्रॉन इसको दे देता है, ठीक है। अब मैग्नीशियम ने क्या कर दिया, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन कर दिया, तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या है, ऑक्सीडेशन है। कॉपर ने क्या कर दिया, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कर दिया, तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या है, रिडक्शन है। यानी यहाँ तक एक बात क्लियर हो गई कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक साथ ही चल रहे हैं, तो इसलिए हम इसको रिडॉक्स रिएक्शन भी कहेंगे, ठीक है जी। कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है तो इसका मतलब ऑक्सीडेशन, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है तो इसका मतलब रिडक्शन। अच्छा जी, अब अगर हम इसी में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को देख लें और रिड्यूसिंग एजेंट को देख लें, पहले हम देख लेते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या काम करता है? दूसरे को ऑक्सीडाइज करता है। तो ऑक्सीडेशन कहाँ है? यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन की फॉर्म में है। तो ये जो कॉपर है ये हमारे पास है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। पता कैसे चला कि ये है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ने अब यहाँ पे, अब वहाँ पे ऑक्सीजन की बात को भूल जाओ, ठीक है, अब यहाँ पे हम इलेक्ट्रॉन्स की बात कर रहे हैं। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ने मदद करनी है कि वो इलेक्ट्रॉन लूज करवाए, किससे? दूसरे कंपाउंड से। वो इलेक्ट्रॉन लूज करवाए दूसरे कंपाउंड से ताकि वो कंपाउंड ऑक्सीडाइज हो सके। बाय कैसे? बाय लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो इसलिए वो खुद आयनिक फॉर्म में आया और इससे दो इलेक्ट्रॉन ले लिए। तो जब दो इलेक्ट्रॉन ले लिए तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, है ना, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है। तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, इसका मतलब ये क्या हो गया है? ये ऑक्सीडाइज हो गया है। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम पूरा हुआ ना, इसने मदद कर दी मैग्नीशियम की कि वो अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज कर सके ताकि वो ऑक्सीडाइज हो सके, है ना। तो अब जब वो मदद कर रहा है कि वो अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज कर सके, तो उसने जब लूज कर लिए तो इसने उन इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लिया। तो इसका मतलब इसने खुद को रिड्यूस किया। Gain of electron is reduction, ठीक है। उसने खुद को रिड्यूस किया किस चक्कर में? ताकि वो मैग्नीशियम को ऑक्सीडाइज कर सके। क्लियर हो गया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का फिनोमेना। अब सेम इसी तरह रिड्यूसिंग एजेंट भी है। रिड्यूसिंग एजेंट ने क्या करना है कि गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन दूसरे कंपाउंड में पॉसिबल बनाना है। तो इसने अपना इलेक्ट्रॉन उसको दे दिया और कॉपर ने वो इलेक्ट्रॉन ऐड कर लिया, यानी कॉपर ने वो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया। तो इसका मतलब कॉपर क्या हो गया? कॉपर ऑक्सीडाइज हो गया, है ना, कॉपर ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है जी। क्यों? क्योंकि सॉरी कॉपर जो है वो रिड्यूस हो गया, ठीक है। क्यों? रिड्यूसिंग एजेंट जो है वो हमारे पास दूसरे को रिड्यूस करता है और खुद ऑक्सीडाइज होता है, ठीक है। हमारे पास जो कॉपर था वो रिड्यूस हो गया। क्यों रिड्यूस हुआ? क्योंकि उसने दो इलेक्ट्रॉन रिसीव कर लिए। यहाँ पे हम कह रहे हैं कि gain of electron is reduction, तो ये हमारे पास रिड्यूस्ड प्रोडक्ट आ गई। जब ये रिड्यूस्ड है तो इसका मतलब इसने खुद को क्या कर दिया, ऑक्सीडाइज कर दिया, ठीक है। जो फिनोमिना ये लोग दूसरे के लिए अप्लाई करते हैं उसका ऑपोजिट इन पे खुद अप्लाई हो जाता है, क्योंकि दूसरों के मदद के चक्कर में इनका अपना जो स्टेट है वो चेंज हो जाता है। सेम अब इसी तरह लॉस ऑफ हाइड्रोजन के अकॉर्डिंग देखेंगे। लॉस ऑफ हाइड्रोजन हमारे पास होता है ऑक्सीडेशन, गेन ऑफ हाइड्रोजन हमारे पास होता है रिडक्शन। तो आप देखो यहाँ पे हमारे पास हाइड्रोजन था, लूज हुआ, हमारे पास नाइट्रोजन बच गया, तो लॉस ऑफ हाइड्रोजन क्या हुआ, ऑक्सीडेशन हो रही है यहाँ पे। यहाँ पे ब्रोमीन था, वो जो हाइड्रोजन थे वो यहाँ पे आके ऐड हो गए, तो गेन ऑफ हाइड्रोजन क्या है, रिडक्शन हो रही है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा है, दोनों फिनोमिना एक साथ हो रहे हैं, इसलिए हम इसको रिडॉक्स रिएक्शन का नाम दे रहे हैं। तो अब इस बेसिस पे कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा और कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट होगा? ऑक्सीडेशन है लॉस ऑफ हाइड्रोजन, तो इसका मतलब हमारे पास जो ब्रोमीन है वो एक्ट करेगा एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और जो अमोनिया है वो एक्ट करेगा एज रिड्यूसिंग एजेंट। फिर हो गई बात, ठीक है। यानी ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये इसको हेल्प करेगा ऑक्सीडाइज होने में, और ये जो रिड्यूसिंग एजेंट है ये इसको हेल्प करेगा रिड्यूस होने में। कैसे? ये जो रिड्यूसिंग एजेंट है ये हेल्प करेगा कि ब्रोमीन हाइड्रोजन गेन कर ले, ठीक है, गेन ऑफ हाइड्रोजन, और ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये ऐसे हेल्प करेगा कि ये कोशिश करेगा कि ये जो अमोनिया है ये लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन करे और यहाँ पे ब्रोमीन जो है वो गेन कर रहा है। तो दोनों फिनोमिना एक साथ चल रहे हैं, इसलिए हम ये कहेंगे कि ये जो है हमारे पास ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन है। तो इस रिएक्शन के थ्रू, तीसरी डेफिनेशन के भी थ्रू हमारी ये बात प्रूफ हो गई कि एक साथ ही दोनों रिएक्शंस हो रहे हैं। नेक्स्ट जो है हमारा ऑक्सीडेशन स्टेट के नम-, ऑक्सीडेशन नंबर के बेसिस पे है, ठीक है। ऑक्सीडेशन नंबर के बेसिस पे भी अगर हम अगेन चेक करें तो हमारे पास आयनिक फॉर्म में है, मेटालिक फॉर्म में है। ये अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, वो गेन कर लेगा, ठीक है। तो जहाँ पे लूज है, ठीक है, अब यहाँ पे जो है इस पे चार्ज था प्लस टू का, जब इसने अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए तो कॉपर पे क्या चार्ज आया, जीरो का, ठीक। इसने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए तो मैग्नीशियम पे क्या चार्ज आया, दो का। इंक्रीज ऑक्सीडेशन नंबर मतलब ऑक्सीडेशन, डिक्रीज्ड ऑक्सीडेशन नंबर मतलब रिडक्शन। हो गई बात क्लियर? जो डोनेट करता है उस पर पॉजिटिव चार्ज आता है, पता है आपको। अब उसने दो इलेक्ट्रॉन्स डोनेट किए तो इसका मतलब दो पॉजिटिव आया। उसने जो है ये पहले से पॉजिटिव में था, लेकिन जब दो इलेक्ट्रॉन्स उसने ऐड कर दिए तो उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो जीरो हो गया।
तो ज़ीरो बड़ा है या दो? ऑब्वियसली दो बड़ा है। तो जहाँ पे बड़ा ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो प्रोसेस ऑक्सीडेशन कहलाता है, जहाँ पे छोटा ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो रिडक्शन प्रोसेस कहलाता है। क्लियर हो गई बात? यहाँ तक हमने चारों डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग इनको देख लिया है। एक और एग्जांपल है जिसमें एक नेट एग्जांपल भी फिर दी हुई है, ठीक है। हाइड्रोजन और फ्लोरीन आपस में रिएक्ट कर रहे हैं और बना रहे हैं हाइड्रोजन फ्लोराइड। तो हम देख लेते हैं कि कैसे कर रहे हैं। पहले हम देखते हैं कि हाइड्रोजन क्या काम कर रहा है। हाइड्रोजन मॉलिक्यूलर फॉर्म में है और हाइड्रोजन अपने दो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो लूज कर रहा है, ठीक है। दो इलेक्ट्रॉन्स इसने लूज किए, खुद ये कौन से फॉर्म में आ गया? आयनिक फॉर्म में आ गया। ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स थे ये फ्लोरीन ने ले लिए, ठीक है, यहाँ पे फ्लोरीन ने ले लिए, तो फ्लोरीन भी हमारे पास कौन से फॉर्म में आ गया? आयनिक फॉर्म में आ गया। हाइड्रोजन ने दिए थे तो पॉजिटिव चार्ज आ गया, लूज किए थे ना ये इलेक्ट्रॉन्स, लूज किए थे। फ्लोरीन ने गेन किए हैं तो इसका मतलब नेगेटिव चार्ज आ गया। अब हमारे पास जो हाइड्रोजन है वो पॉजिटिव चार्ज है, जो फ्लोरीन है वो नेगेटिव चार्ज है। अब ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ये नेगेटिव और पॉजिटिव जो है ये जब रिएक्ट करेंगे तो हमारे पास बनेगा हाइड्रोजन फ्लोराइड, ठीक है। तो ओवरऑल रिएक्शन हम यूँ लिखते हैं कि H two plus F two it forms H F, hydrogen fluoride. लेकिन इस रिएक्शन के होने के लिए ये तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है कि हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन लूज करता है। दूसरा स्टेप होता है कि जो इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं वो फ्लोरीन गेन कर लेता है, तो एज अ रिजल्ट दोनों हमारे पास आयंस की फॉर्म में आते हैं। तीसरा स्टेप ये होता है कि दोनों आयंस एक दूसरे के साथ कंबाइन होके एक कंपाउंड या मॉलिक्यूल बना देते हैं। क्लियर हो गई बात? तो यहाँ पे क्या हो रहा है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन हो रही है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन रिडक्शन हो रही है। तो ओवरऑल रिएक्शन में हमारे पास रिडॉक्स रिएक्शन हो रहा है। अच्छा जी, ठीक है, यहाँ पे वही रिएक्शन बताया गया है। फिर रिडॉक्स रिएक्शन की कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस बताई है कि ये रिसर्च में और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस में बहुत ज़्यादा यूज़ हो सकता है, ठीक है जी। अच्छा, और अगेन एक सेम बात की है कि जब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों एक साथ होंगे तो उसको हम कैटेगराइज करेंगे एज रिडॉक्स रिएक्शन के, ठीक है जी। अच्छा, और यही जो अंडरस्टैंडिंग है वो फिर यूज़ होती है एज कि आप अपना डिज़ायर्ड प्रोडक्ट जो है वो हासिल कर सको, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसकी इंपॉर्टेंस है, यूजेज थी। I hope यहाँ तक सब कुछ क्लियर हो गया होगा। Thank you.